Hello everyone, welcome to Tejas Career Academy. Guys आज है ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ फरवरी और आज हम देखेंगे इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चंस को। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट है कि गाइस हमारे यहाँ CGPSC की अगर हम बात करें, प्री और मेंस, यूपीएससी, SSC, VYAPAM, इन सभी का वनडे एग्जाम्स को इंक्लूड करते हुए ऑफलाइन मोड में एक बैचेज स्टार्ट हो चुकी है, न्यू बैचेज स्टार्ट हो चुकी है। काफ़ी बच्चों ने इनरोलमेंट कर लिया है, तो आप में से जो भी इंटरेस्टेड हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको नंबर दिया गया है, या फिर अगर आपके कोई फ्रेंड होंगे तो आप उनको सजेस्ट कर सकते हैं जो भिलाई में रिसाइड कर रहे हो। ठीक है, क्लियर। चलिए शुरुआत करते हैं आज के सेशन का। सबसे पहले हम यहाँ पे क्वेश्चंस के ऊपर जाएंगे। पहला क्वेश्चन है कि हाल ही में प्रदेश के किस स्थान पर material recovery, material recovery facility and plastic recycling plant तैयार किया गया है। ध्यान से देखिएगा, material recovery facility and plastic recycling plant तैयार किया गया है। तो आपको पता होना चाहिए कि रायपुर में, ध्यान रखिएगा आप, रायपुर में सांकरी करके एक जगह है, सांकरी करके एक जगह है, और रायपुर के सांकरी में, याद रखिएगा, रायपुर के सांकरी में रिसाइकलिंग प्लांट, रिसाइकलिंग प्लांट जो है ओपन किया गया है। ठीक है, रिसाइकलिंग प्लांट जो है ओपन किया गया है। क्या काम होगा? तो प्लास्टिक की बॉटल्स को रिसाइकल करने का, इसके अलावा जितने भी वेस्ट हैं, प्लास्टिक वेस्ट हैं, उन सभी को रिसाइकल करके रीयूजेबल बनाने के लिए ये फुल्ली ऑटोमेटिक, ध्यान रखिएगा, fully automatic, fully automatic state का पहला रिसाइकलिंग प्लांट होगा। ठीक है, स्टेट का यानी कि राज्य का पहला, राज्य का पहला फुल्ली ऑटोमेटिक रिसाइकलिंग प्लांट होगा। ठीक है, अब बात आती है कि टोटल इसकी कॉस्टिंग भी होगी। अगर हमने यहाँ पर लगाया है तो इस, हमने प्लांट लगाया है तो उसकी कुछ कॉस्टिंग भी होगी, इन्वेस्टमेंट कॉस्ट भी होगा। इन्वेस्टमेंट कॉस्ट के साथ साथ हमारा ऑपरेशन में अगर हम देखें तो क्या इसकी कैपेसिटी है, क्षमता क्या होगी, तो ध्यान रखना है आपको, क्षमता जो है इसका, इसका क्षमता जो है 15 मीट्रिक टन का है और 15 मीट्रिक टन का है। कॉस्टिंग की अगर हम बात करें, ठीक है, कॉस्टिंग की अगर हम बात करें तो सिक्स करोड़ रुपए, छह करोड़ रुपए की लागत से सांकरी में, यानी कि रायपुर के सांकरी में, याद रखिएगा, रायपुर के सांकरी में रिसाइकलिंग प्लांट लगाया जा रहा है, जो कि राज्य का पहला फुली ऑटोमेटिक रिसाइकलिंग प्लांट है। करेक्ट ऑप्शन बन जाएगा यहां पर आपका ए। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। प्रदेश का पहला बकरा प्रजनन उपकेंद्र। अब क्यों बकरा प्रजनन उपकेंद्र क्यों बोला मैंने, क्योंकि जब आप लाइव स्टॉक पढ़ेंगे, ठीक है, लाइव स्टॉक यानी कि राज्य का पशुधन का, जिस टाइम में आप आर्थिक सर्वे पढ़ते हैं उस समय हम पढ़ते हैं पशुधन के बारे में। ठीक है, तो पशुधन में एग्रीकल्चर के साथ, कृषि के साथ इसको इंक्लूड किया जाता है। तो हाल ही में राज्य के कामधेनु विश्वविद्यालय और राज्य पशुपालन विभाग दोनों के द्वारा, ध्यान रखिएगा, दोनों के द्वारा जिला प्रशासन, जिला प्रशासन जिला प्रशासन के सहयोग से और कामधेनु विश्वविद्यालय दुर्ग के सहयोग से, कामधेनु विश्वविद्यालय विश्वविद्यालय दुर्ग के सहयोग से इस बकरा बकरा प्रजनन उपकेंद्र की शुरुआत की गई है। और इसकी सबसे खास बात यह है कि इसका गौठान में, याद रखना है आपको, गौठान में इसको स्थापित किया गया है। और ये क्या है, कुर्मी गुंडरा, याद रखिएगा, कुर्मी गुंडरा, कुर्मी गुंडरा गौठान में दुर्ग जिले के जिला प्रशासन और कामधेनु विश्वविद्यालय के साथ साथ एक कंबाइंड संयुक्त सहयोग के साथ उस्मानाबादी, ध्यान रखिएगा, उस्मानाबादी बकरे के प्रजनन हेतु, ताकि कृषि को बढ़ावा मिले और कृषि व्यवसाय से जुड़े लोगों का आय बढ़े, पशुधन में वृद्धि हो, इसके लिए बकरा प्रजनन उपकेंद्र की स्थापना की गई है। और ये छत्तीसगढ़ का पहला बकरा प्रजनन उपकेंद्र होगा, सीजी का फर्स्ट। ठीक है, तो करेक्ट ऑप्शन बन जाएगा यहां पर आपका B, that is Durg. Next question है, राज्य के किस वेट लिफ्टर ने खेलो इंडिया राष्ट्रीय महिला रैंकिंग वेट लिफ्टिंग प्रतियोगिता में स्वर्ण पदक जीता है? किस वेट लिफ्टर में? तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि इसका आयोजन कहाँ हुआ। इसका आयोजन पटना में किया गया था और पटना में सीनियर कैटेगरी और junior category, senior and senior and junior दोनों कैटेगरी में राज्य की ज्ञानेश्वरी यादव ने, याद रखेंगे आप, ज्ञानेश्वरी ज्ञानेश्वरी यादव ने दोनों कैटेगरी में ज्ञानेश्वरी यादव ने सर्वाधिक वेट लिफ्ट करके, सर्वाधिक सर्वाधिक वेट लिफ्टिंग करके, वेट उठाकर, वेट लिफ्ट का मतलब हो गया वेट उठाकर स्वर्ण पदक जीते हैं। तो सीनियर और जूनियर दोनों में एक एक स्वर्ण पदक जीते हैं। तो कुल यहाँ पे ज्ञानेश्वरी यादव ने राष्ट्रीय महिला रैंकिंग वेट लिफ्टिंग चैंपियनशिप यानी प्रतियोगिता में दो स्वर्ण पदक जीते हैं। नाम है उनका ज्ञानेश्वरी यादव, ज्ञानेश्वरी यादव। करेक्ट ऑप्शन बन जाएगा आपका सी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 2023 में न्यू इंडिया लिटरेसी प्रोग्राम के अंतर्गत राज्य के कितने असाक्षर असाक्षरों को साक्षर किए जाने का लक्ष्य रखा गया है? तो वर्ष 2023 में न्यू इंडिया लिटरेसी प्रोग्राम, ध्यान रखेंगे new India literacy programme NILP, new India literacy programme में अगर हम देखेंगे तो यहां पर छत्तीसगढ़ में, छत्तीसगढ़ में अगर आप देखिएगा तो इसका क्रियान्वयन का क्षेत्र सभी जिलों में है, ठीक है, सभी जिलों में है। बट यहाँ पे बट यहां पर आपको प्रायोरिटी देखने को मिलेगी। वरीयता किसे दिया जाएगा? जो नीति आयोग के आकांक्षी जिले, ध्यान रखेंगे आप, आकांक्षी जिले की सूची में होंगे और आकांक्षी जिले की सूची के बाद वैसे जिले जहां पे साक्षरता दर बहुत कम है, याद रखिएगा साक्षरता दर कम है, इन सभी को प्रायोरिटी में रखा जाएगा, प्राथमिकता दी जाएगी, ठीक है, वरीयता दी जाएगी। और 2023 के न्यू इंडिया लिटरेसी प्रोग्राम में छत्तीसगढ़ के कुल पांच लाख, याद रखना है आप, याद रखना आप, कुल पांच लाख असाक्षरों को साक्षर किया जाएगा और इसके लिए पचास हजार, इसके लिए पचास हजार स्वयंसेवी शिक्षक, स्वयंसेवी शिक्षक बनाए जाएंगे। ध्यान रखेंगे आप, स्वयंसेवी शिक्षक, स्वयंसेवी शिक्षक बनाए जाएंगे, जिनका काम होगा ये पांच लाख लोगों को साक्षर करने का। और टारगेट की अगर हम बात करें तो आगामी पांच वर्षों में, आगामी पांच वर्षों में छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट ने असाक्षरों को हंड्रेड परसेंट साक्षर करने हेतु, ठीक है, असाक्षरों को हंड्रेड परसेंट साक्षर करने हेतु टारगेट रखी है कि पांच सालों में, आने वाले पांच सालों में छत्तीसगढ़ के जितने भी असाक्षर हैं सभी को साक्षर बनाया जाए। क्लियर रहेगा? तो करेक्ट ऑप्शन होगा यहां पर आपका five lakh, that is option D. Clear? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है यहां पे आपका, शिल्प संस्कृति मड़ई 2023 का आयोजन कब तक किया जाएगा? शिल्प संस्कृति मड़ई तो आयोजन हो कहां रहा है? आयोजन हो रहा है रायपुर के महंत घासीदास विरासत, महंत घासीदास, ध्यान रखना है आपको, महंत घासीदास स्मारक संग्रहालय में, ठीक है, रायपुर के महंत, महंत घासीदास, घासीदास स्मारक संग्रहालय, स्मारक, स्मारक, स्मारक संग्रहालय में, ठीक है, स्मारक संग्रहालय में कब से कब तक? 25 से लेकर के 27 तक, 27 फरवरी, 25 से लेकर के 27 फरवरी तक इसका आयोजन होगा। क्लियर है? किसके द्वारा? लोकधारा सांस्कृतिक कार्यक्रम, लोकधारा सांस्कृतिक संस्था, लोकधारा, लोकधारा सांस्कृतिक, सांस्कृतिक संस्था और राज्य संस्कृति मंत्रालय के द्वारा और राज्य संस्कृति विभाग के द्वारा, ध्यान रखेंगे आप, राज्य संस्कृति विभाग के द्वारा 25 से 27 फरवरी तक इसको ऑर्गेनाइज किया जाएगा रायपुर में महंत घासीदास स्मारक संग्रहालय में। करेक्ट ऑप्शन बन जाएगा आपका A, that is twenty seventh of February. कब तक किया जाएगा? तो 27 फरवरी तक, ठीक है। इसके साथ साथ आपको और एक चीज याद रखना है, और एक चीज आपको याद रखना है, कांग्रेस का महाअधिवेशन स्टार्ट हो चुका है। कौन सा? 86, 86, छियासीवां, ठीक है, कांग्रेस का छियासीवां अधिवेशन स्टार्ट हो चुका है। करेक्ट ऑप्शन यहां पर बनेगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में राज्य के किस व्यक्ति को संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो राज्य के किस व्यक्ति को संगीत नाटक एकेडमी के बारे में बात कर रहा है, तो संगीत नाटक एकेडमी से ममता चंद्राकर, ध्यान रखना है आपको, ममता चंद्राकर। कौन है ममता चंद्राकर? इंदिरा गांधी कला एवं संगीत विश्वविद्यालय खैरागढ़ की वाइस चांसलर, ठीक है, कुलपति। ममता चंद्राकर का नाम है मोक्षदा चंद्राकर, ठीक है, मोक्षदा चंद्राकर।
इनके पिताजी भी लोक कला एवं संगीत में काफी फेमस थे। उन्हीं का अगर हम देखें तो ममता चंद्रका, चंद्राकर जी जो है लोक कला की गायिका है। इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर नाटक एकेडमी, संगीत नाटक एकेडमी किसको मिला है? ममता चंद्राकर को। लेकिन संगीत नाटक एकेडमी फेलोशिप की बात करें, ध्यान रखना है आपको, जब भी फेलोशिप की बात करें तो फेलोशिप में आपको याद रखना है पद्म भूषण, पद्म विभूषण तीजन बाई के बारे में, ठीक है, पद्म विभूषण तीजन बाई के बारे में। पंडवानी गायिका तीजन बाई को संगीत नाटक एकेडमी फेलोशिप पुरस्कार पद्म विभूषण तीजन बाई जी को दिया गया है, ये आप याद रखेंगे। तो यहां पर था संगीत नाटक एकेडमी पुरस्कार किसे दिया गया है? तो मोक्षदा चंद्राकर, that is ममता चंद्राकर, ठीक है, करेक्ट ऑप्शन बन गया है यहां पर बी, ठीक है, याद रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय मास्टर एथलेटिक्स प्रतियोगिता में राज्य के एथलीटों ने कुल कितने पदक जीते हैं? राष्ट्रीय मास्टर एथलेटिक्स प्रतियोगिता, राष्ट्रीय मास्टर एथलेटिक्स प्रतियोगिता की बात कर रहा है, ठीक है। पहली चीज याद रखना है, आयोजन कहां हुआ? आयोजन हुआ हरियाणा में। छत्तीसगढ़ के तरफ से कितने लोग भाग ले रहे थे? छत्तीसगढ़ में अगर आप देखेंगे तो छत्तीसगढ़ से तीन लोगों का नाम आता है, ठीक है, डॉली देवांगन, पवन धनकर, ठीक है, पवन धनकर। तो अब यहां पर अगर आप देखिएगा तो हरियाणा में आयोजित इस मास्टर एथलेटिक्स प्रतियोगिता में छत्तीसगढ़ को कुल आठ, सॉरी तेरह, छत्तीसगढ़ को कुल तेरह पदक मिले हैं, जिसमें से पवन धनकर ने, पवन धनकर ने, ठीक है, पवन धनकर ने दो गोल्ड मेडल जीते हैं, ठीक है, दो गोल्ड मेडल जीते हैं, याद रहेगा, दो गोल्ड मेडल जीते हैं किसमें? मास्टर एथलेटिक्स प्रतियोगिता में। सेकेंड एक चीज और याद रखना है कि पवन धनकर इसी में सब कैटेगरी में एक गोल्ड एक्स्ट्रा, याद रखना है, सब कैटेगरी वाले में एक गोल्ड एक्स्ट्रा, मतलब टोटल तीन गोल्ड जो है पवन धनकर ने जीता है। तो छत्तीसगढ़ को कुल तेरह पदक मिले, जिसमें से पवन धनकर ने तीन कैटेगरी में तीन गोल्ड मेडल जीते हैं। क्लियर रहेगा? क्लियर रहेगा? तो करेक्ट ऑप्शन बन जाएगा यहां पर सी, करेक्ट ऑप्शन बन जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिस्र में आयोजित शूटिंग राष्ट्र चैंपियनशिप, मिस्र में आयोजित शूटिंग चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक किसने जीता? तो मिस्र में जब आयोजित हो रहा था, यानी कि मिस्र में जो आयोजन हुआ है वो विश्वस्तरीय प्रतियोगिता थी, विश्वस्तरीय प्रतियोगिता थी, और विश्वस्तरीय प्रतियोगिता में, विश्वस्तरीय प्रतियोगिता में ऐश्वर्य प्रताप सिंह, ध्यान रखेंगे, ऐश्वर्य प्रताप सिंह तोमर ने, ऐश्वर्य प्रताप सिंह तोमर ने वर्ल्ड चैंपियनशिप में, शूटिंग के वर्ल्ड चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीता है, ठीक है। वर्ल्ड शूटिंग चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीता है। नाम क्या है इनका? ऐश्वर्य प्रताप सिंह तोमर गोल्ड मेडल जीते हैं। किसमें? शूटिंग चैंपियनशिप में। आपको याद रखना है शूटिंग चैंपियनशिप में। अभी जितने भी स्पोर्ट्स से रिलेटेड आपको देखने को मिल रहा है मेडल्स वगैरह, आप बेसिकली इसको याद रखिएगा बहुत अच्छे से, ठीक है। करेक्ट ऑप्शन बन जाएगा यहां पर आपका डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशिया आर्थिक संवाद का आयोजन भारत के किस शहर में किया गया? एशिया आर्थिक संवाद यानी कि Asiatic economic convention, Asiatic Asiatic economic economic convention, ठीक है, कन्वेंशन। अगर हम एशियाटिक इकोनॉमिक कन्वेंशन की बात करते हैं तो इसमें एशिया के सभी देशों के प्रतिनिधि शामिल हुए थे। एशिया के सभी, एशिया महादेश के सभी देशों के प्रतिनिधि, सभी देशों के प्रतिनिधि। पर्पस क्या था? पर्पस क्या था इस कन्वेंशन का? पर्पस था कि आपसी सहयोग, आपसी आर्थिक सहयोग के साथ, ठीक है, Asian development bank, Asian development bank इसमें मुख्य रूप से भूमिका निभाई है, जिसमें एशियाटिक कंट्री के साथ साथ अगर कहीं पर आर्थिक सहयोग की बात आती है तो हम एक दूसरे देशों का मदद करेंगे। इस इस थीम के साथ, इस थीम के साथ एशियाटिक, एशिया आर्थिक संवाद का आयोजन पुणे में किया गया था। याद रखना है आपको कहां पे? पुणे में किया गया था। करेक्ट ऑप्शन बन जाएगा यहां पर आपका ए, that is Pune, ठीक है, महाराष्ट्र में। इसके अलावा हाल ही में अभी आप लोगों को एक क्वेश्चन देखने को मिला होगा कि नागपुर में अनुभूति दिव्यांग पार्क की शुरुआत की जा रही है, ठीक है, यानी फिजिकल हैंडीकैप्ड को सहानुभूति नहीं संवेदना चाहिए, इसके लिए इस थीम पर अनुभूति दिव्यांग पार्क की शुरुआत की गई है। तो यहां पे करेक्ट ऑप्शन बन जाएगा आपका ए। आते हैं लास्ट क्वेश्चन पे, अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा पुरस्कार 2023 से किस भारतीय व्यक्ति को पुरस्कृत किया गया है? अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा पुरस्कार किसके द्वारा शुरू किया गया? यह शुरू किया गया है यूनेस्को के द्वारा। याद रखिएगा, यूनेस्को के द्वारा इसकी शुरुआत की गई थी, यानी यूनाइटेड नेशन के द्वारा। और ये पुरस्कार, ये पुरस्कार मातृभाषा के संरक्षण, मातृभाषा संरक्षण, संवर्धन, पुनरुद्धार, संरक्षण, संवर्धन, ठीक है, पुनरुद्धार, ठीक है, पुनरुद्धार और विकास में उत्कृष्ट योगदान के लिए, विकास में उत्कृष्ट योगदान के लिए दिया जाता है, उत्कृष्ट योगदान के लिए दिया जाता है। और इस साल का, इस साल का ये पुरस्कार भारतीय, भारतीय शिक्षाविद और समाजसेवी, भारतीय शिक्षाविद और समाजसेवी डॉक्टर महेंद्र मिश्रा, महेंद्र मिश्रा जी को दिया गया है। समाज सेवी डॉक्टर महेंद्र मिश्रा जी को दिया गया है। याद रखना है, महेंद्र मिश्रा जी को दिया गया है। करेक्ट ऑप्शन बन जाएगा यहाँ पर आपका बी। इसके अलावा नृपेंद्र मिश्रा, याद रखिएगा ये नाम, ये पद्मश्री विजेता है, ठीक है, पद्मश्री से सम्मानित है। सिविल सेवा में, लोक सेवा में पद्मश्री दिया गया है नृपेंद्र मिश्रा जी को। पीएमओ में प्रिंसिपल सेक्रेटरी के रूप में काम कर चुके हैं, ठीक है। प्रिंसिपल सेक्रेटरी मतलब इंडिया का प्रधान सचिव। करेक्ट ऑप्शन बन जाएगा यहाँ पर आपका बी। क्लियर है? तो आज के सेशन में इतना ही। अब बारी आपके स्टूडेंट धर्मा की। क्वेश्चन है आज का, सबसे ऊंची फ्रोजन लेक मैराथन, सबसे ऊंची फ्रोजन लेक मैराथन किस स्थान पर आयोजित किया गया? लास्ट वाले लेक्चर में मैंने आपसे पूछा था कि फेमिना मिस इंडिया में छत्तीस का, छत्तीसगढ़ का प्रतिनिधित्व कौन करेंगी, तो याद रखिएगा जानवी सोनी। याद रखिएगा आप, जानवी सोनी जो है, भारत में अगर हम देखेंगे तो India new Femina Miss India की अगर हम बात करें तो उसमें छत्तीसगढ़ का नेतृत्व जानवी सोनी करेंगी। क्लियर है? तो आज के सेशन में बस इतना ही, मिलते हैं बहुत ही जल्द नेक्स्ट और नए सेशन के साथ। बने रहिए चैनल पे, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। Thank you so much.